ओम शांति। आपका प्रश्न है, क्या मृत व्यक्ति के प्रति रोना या याद करना उस आत्मा को मुक्ति दिलाने में बाधक है? सबसे पहली बात हमें बहुत अच्छी तरह से समझनी है, किसी दूसरे के द्वारा किया गया कोई भी कर्म किसी भी आत्मा को फल नहीं दिलाता, चाहे वो सुख का हो चाहे वो दुख का हो। हर आत्मा अपने किए कर्म का फल ही लेती है, चाहे सुख चाहे दुख। हमारी भावनाएं, हमारे संकल्प उस आत्मा तक पहुंचते हैं, परंतु उस आत्मा ने उसे लेना है या नहीं लेना है, ये उस आत्मा पर निर्भर करता है। वो चाहे उसे स्वीकार करे, वो चाहे उसे स्वीकार ना करे। इस बात को जब समझ लें और उसके बाद उस आत्मा ने इस परिवार को क्यों छोड़ा, अपनी इच्छाओं को पूरा होने से पहले छोड़ दिया, परिवार की इच्छाओं को पूरा होने से पहले छोड़ दिया, उसके बाद वो उनके रोने को या याद करने को क्यों देखेगा? उसका जब इस परिवार से कार्मिक अकाउंट बराबर हो गया, तभी तो उसने इस परिवार से शरीर को छोड़ा और दूसरे परिवार में जाकर जन्म ले लिया। उसके शरीर छोड़ने से पहले गर्भ तैयार है और उसने यहाँ से शरीर छोड़ा, उधर जाके शरीर ले लिया। मुक्ति तो उसी सेकंड इस परिवार से मिल गई। जो दूसरी बात हमको समझने वाली है, मुक्ति दो है। एक है टेम्परेरी मुक्ति, कुछ लोगों से हिसाब बराबर हुआ, उनसे अलग हो गया। एक है परमानेंट मुक्ति, जो कल्प में एक ही बार सबको मिलती है, जब उसका संसार में किसी आत्मा से अकाउंट नहीं रहता। जैसे एक आत्मा का इस परिवार से जिसने शरीर छोड़ा, इस परिवार से अकाउंट बराबर हो गया, छोड़ दिया शरीर। अब उसका इसी परिवार के कुछ लोगों के साथ अकाउंट है, तो उनके पास जाके जन्म ले लेगा, या जन्म भल कहीं भी ले, वो उनके परिवार के संबंध संपर्क में आएगा, तभी तो उसका कार्मिक अकाउंट उनके साथ होगा, बाकियों के साथ कट हो गया। कुछ लोगों के साथ उसका कार्मिक अकाउंट है, वो जन्म लेकर उनके परिवार, उस परिवार के संबंध संपर्क में आएगा, जैसे कि वो उनके घर में बहू बन के आ जाए, दामाद बन के आ जाए, मित्र बन के आ जाए, पड़ोसी बन के आ जाए, किराएदार बन के आ जाए, किसी भी रिश्ते से वहाँ आ जाए, और बाकियों से हिसाब कट हो गया, बाकियों से उसे मिलना नहीं है, उन्हीं से मिलना है जिनके साथ कार्मिक अकाउंट है। बाकी किसी का रोना, किसी का उसे बार-बार याद करना, किसी भी प्रकार से किसी भी आत्मा को रोक नहीं सकता।
और कोई किसी को याद कर रहा है, किसी के लिए रो रहा है, वो उसका कार्मिक अकाउंट है, वे उसका बंधन है और वो उतना समय तक रोएगा जब तक उसका कार्मिक अकाउंट बराबर नहीं हो। तो उसको नहीं रोक सकता। परम धाम में जाने से पहले हर आत्मा को अपना अकाउंट बराबर करना ही करना। रोना, धोना, दुखी होना, खुश होना, ये सब कर्म भोग हैं, कर्मों के फल हैं। परंतु जो दुखी है उसका कर्म भोग है, उसका कर्म भोग नहीं, वो तो चला गया। उसको कोई सोचता हो कि रोक लेगा, ये उसकी भूल। परमानेंट मुक्ति तभी होगी जब सबके साथ कार्मिक अकाउंट बराबर होगा। यदि किसी के रोने से कोई रुक सकता होता तो वो शरीर ही नहीं छोड़ता। इसलिए बहुत अच्छी तरह से समझ लेना है कि मृत व्यक्ति के प्रति चाहे कोई सारा दिन रोता रहे, वो अपने कर्मों के कारण रो रहा है। उसे रोना है, उसे दुखी होना है, इसलिए रो रहा है। उस आत्मा पर इसका कोई असर नहीं है। उस आत्मा को ना उसका रोना रोक सकता है, ना उसका याद करना रोक सकता है। वो याद करके रोता रहे या खुश होता रहे, वो उसका पार्ट। आत्मा को तो अपना एक्यूरेट पार्ट बजाने के लिए उस स्थान पर पहुँचना है जहाँ उसका रोल है। और हर आत्मा का रोल उस आत्मा के अंदर रिकॉर्डेड है, अविनाशी रिकॉर्डिंग है, जिसे संसार की कोई ताकत, सुप्रीम पावर, परमपिता परमात्मा भी चेंज नहीं कर सकता। स्वयं या कोई और आत्मा तो दूर, स्वयं परमात्मा भी उसके पार्ट में एक सेकंड का भी चेंज नहीं कर सकता। वहाँ कोई भावनाएँ नहीं चलती। लॉ इज़ लॉ.
बस इसी प्रकार आपके मन में कोई भी प्रश्न उठते हों, उन सभी के लिए अभी तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों को सेवन प्लेलिस्ट के अंदर डिवाइड करके आत्मा से संबंधित, परमात्मा से संबंधित, कर्मों की गति से संबंधित, योग से संबंधित, सृष्टि चक्र से संबंधित, इन सभी विषयों में उन्हें डिवाइड करके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके पास भेजा जा रहा है। आप उन्हें देखकर अपने सभी प्रश्नों के उत्तर जान सकते हैं। फिर भी यदि आपके मन में कोई ऐसा प्रश्न रह गया हो जो वहां ना हो, तो आप उसे अवश्य nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करें, ताकि उस पर भी वीडियो बनाकर सबके पास भेजा जा सके। ओम शांति।